बिहार के वैशाली जिले में बाढ़ का प्रकोप जारी है। monsoon अपने अंतिम चरण में है। गंगा का भी जलस्तर अब घट रहा है, लेकिन सूबे में बाढ़ की विभीषिका खत्म होती नहीं दिख रही। गंगा के बाद गंडक और उसकी सहायक नदियों में आए उफान ने कोहराम मचा दिया है। लगातार बढ़ रहे जलस्तर की वजह से कई गांव बाढ़ की चपेट में आ गए हैं। गंडक और उसकी सहायक नदियां अपने किनारों को छोड़कर बहुत दूर निकलती दिख रही हैं। नदियों में आए उफान की वजह से वैशाली, लालगंज और भगवानपुर के कई इलाके जलमग्न हो गए हैं। खेत, खलियान और मकानों के साथ साथ ऐतिहासिक धरोहर भी डूब गए हैं। वैशाली स्थित बुद्ध रैलिक स्तूप जलमग्न हो चुका है। वहीं अभिषेक पुष्करणी, शांति स्तूप और उसके आसपास की सड़कों पर झील सा नजारा है। पानी में पूरी तरह से डूब चुके इस इलाके के होटल्स और रेस्टोरेंट में भी सन्नाटा पसरा है। सबसे बुरे हालात अशोक स्तंभ और उसके आसपास स्थित ऐतिहासिक भग्नावशेषों के दिख रहे हैं। पूरा इलाका पानी में समा चुका है। ऐतिहासिक स्थलों के अस्तित्व पर बाढ़ ने खतरे की घंटी बजा दी है। इस संबंध में विजय कुमार ने बताया कि पानी निकलने की व्यवस्था हमारे पास है, लेकिन रात में पानी निकालते हैं, सुबह फिर पानी आ जाता है। पानी निकलकर जहां डाला जाता है वहां भी चारों तरफ पानी ही है। पानी निकालने की कोशिश करते रहते हैं।
फिर पानी जब चारों साइड लगेगा तो आएगा ही ना। पानी निकालने का तो है ही मेरे पास व्यवस्था, लेकिन जिधर पानी निकलता है उधर चारों साइड पानी भरा हुआ है, तो निकालने का कोई उपाय ही नहीं है। हम लोग पंपिंग सेट से भी निकाले, पंपिंग सेट से निकालते हैं, पुनः 1 इंची निकलता है, फिर रात को बारिश होती है, फिर बढ़ जाता है।
हालात को लेकर मुख्यमंत्री nitish kumar ने कहा है कि इसको लेकर अधिकारियों को निर्देश दिया जा चुका है। जल संसाधन, आपदा प्रबंधन विभाग के साथ ही प्रशासन के लोग एक एक चीज को देख रहे हैं। उन्होंने कहा कि सभी अधिकारियों को अलर्ट रहना है और प्रभावित लोगों की सहायता करनी है।
एबीपी न्यूज़ आपको रखे आगे।